मेरे प्यारे देश्वासियों, भारत ही नहीं, आज पुरी दुनिया के लिए ये गर्व का विशा है, कि आज जब हम गांधी 150 मना रहे हैं, तो इसके साथ ही 130 करोड देश्वासियों ने सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्त होने का संकल्प लिया है। परियावरन समरक्षन की दिशा में भारत ने पूरे विश्व में जिस प्रकार की लीड ली है, उसे देखकर आज सभी देशों की नजरें भारत की और ठीकी हैं। मुझे पुरा विश्वास है आप सब दो अक्तूबर को सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्ति के लिए होने वाले अभ्यान का हिस्सा बनने वाले ही हूंगे, जगा जगा लोग अपने अपने तरीके से इस अभ्यान में अपना योगदान दे रहे हैं। लेकिन हमारे ही देश के एक नवजवान ने एक बड़ा ही अनोखा अभ्यान चलाया है। उनके इस काम पर मेरा ध्यान गया। तो मैंने उनसे फोन पर बात करके उनके इस नए प्रयोग को जानने समझने की कोशिश की हो सकता हैं। उनकी ये बातें देश के और लोगों को भी काम आये हैं। श्रीमान रिपु दमन बेलवी जी एक अनोखा प्रयास कर रहे हैं। वे प्लॉगिंग करते हैं। जब पहली बार मैंने प्लॉगिंग सब्द सुना तो मेरे लिए भी नया था। विदेश्वा में तो शाहिद ये सब्द कुश मात्रा में उप्योग हु प्लॉगिंग को लेकर के इतना बड़ा समर्पित भाव से काम कर रहे हैं। तो मेरे मन में जिग्यासा थी तो मैंने सोचा मैं खुदी फोन करके आप से पूछू। ये कलपना कहां से आई आपके मन में ये शब्द वारी तरीका कैसे मन में आया। युवाओं को आज कुछ पूल चाहिए कुछ इंट्रेस्टिंग चाहिए उनको मोटिवेट करने के लिए तो मैं तो मोटिवेट हो गया। अगर मेरे को 130 करोड भार्तियों को इस मोहीम में जोड़ना है तो मुझे कुछ कूल करना था कुछ इंट्रेस्टिंग करना था तो तो मैं खुद एक रणर हूँ तो सुभे जब हम रन करते हैं तो ट्रासिक कम होता है लोग कम होते हैं तो पूरा ओर ट्रैश बहुत नासिक सबसे जाज़ा दिखता है तो इंस्टिट अप्रिबिंग इन कंप्लेणिंग मैंने तोचा कि इसके बारे में उच करते हैं और अपन यहां पर हम रनिंगृप्स को उनके वर्काउट के बाद उनकी कूल डाउन अक्तिविटी में हमने बोला आप उड़ा उठाना साट करो अपना प्लासिक उठाना साट करो तो आप रनिंग कर रहे हो आप दीनिंग कर रहे हो सबनली बहुत सारी एकसराइज है और अग आप और आपको चाहिए साल काफी सारी फिटनेस मैगजीन ने इंडिया का टॉप फिटनेस ट्रेंड को नॉमिनेट किया आपको बताईए इस बात के लिए था भी आपने 5 सितंबर शुरू किया है जी सर, इस मिशन का नाम है RLN Run to Make India Literacy, जैसे आपने October 2 को एक historic verdict देना है, and I am sure कूडा मुक्त होगा, तो प्लास्टिक मुक्त भी होगा, and वो एक इंडिविजबल रिस्पोंसिबिलिटी आएगी, और I am running and cleaning up thousand kilometers covering 50 cities, तो सबने बताया कि शायद दुनिया की longest clean up drive होगी, और इसके साथ साथ हम एक बहुत ही cool सर, social media hashtag use किया है हमने, hashtag plastic of war, जहां पे हम लोगों को बोल रहे हैं कि आप हमें बताइए, तो आप कौन सी एक single चीज है, single use anything, not just single use plastic, बट single use anything, जो आप completely अपनी life से हटा देंगे. आप 5 सितंबर से निकले हो, तो क्या अनुभवा है आप तक कापका? परिश्रम नहीं है, एक साधना है, साधना कर रहे हैं, मेरी तरब से बहुत बदाई देता है, लेकिन मान लीजे आपको तीन बाते देश वास्यों को कहनी है, तो ऐसे तीन बाते specific क्या संदेश देंगे आप? मैं आक्चली तीन स्टेप्स देना चाहूंगा, टूर लिटर फ्री इंडिया, टूर पूड़ा मुक्ष भारत, टेप नमबर वन, पूड़ा कूड़े दान में डालें सिरफ, टेप नमबर टू, कोई भी आपको कूड़ा दिखता है, जमीन पे उसको उठाएं और कूड़े दान में डालें, टेप नमबर त्री, अगर कूड़ा दान नहीं दिखता है, अपनी जेब में रखें, अपनी गाड़ी में रखें, घर ले कर जाएं, अगर हम ये तीन स्टेप्स फॉलो करेंगे, वी विल सी अलेटर फ्री इंडिया, हमें कूड़ा भारत मिलेगा, देखे रिपू जी, बहुत सरल सब्दों में, और सामान ने मानवी कर सके, उस भाषा में आपने एक प्रकार से, गांदी जी के सपने को ले करके चल रहे हैं, साथ-साथ, गांदी जी की जो सरल सब्दों में बात बताने का तरीका था, वो भी आपने एड़ोप कर लिया है, इस्टे आप बधाई के पात्र है, रिपो दवन जी आपसे बात करकर के मिझे बहुत अच्छा लगा, और आपने एक बहुती इनोवेटिव तरीके से, और खास करके नवजवानों को पसंद आये उस तरीके से, इस पूरे कारकम को ढाला है, मैं आपको बहुत बधाई देत और साथियों, इस बार पुझ्य बापु की जनती के अउसर पर खेल मंत्राले भी, फिट इंडिया प्लॉगिंग गरन का आयोजन करने जा रहा है, दो अक्तूबर को दो किलोमेटर प्लोगिंग, पूरे देश भर में यह कारकम होने वाले हैं, ये कारकम कैसे करना चाहिए, ये कारकम में क्या होता है, ये रीपू दिमन जी के अनुभव से हमने सुना है, दो अक्तूबर से शुरू होने वाले इस अभियान में, हम सब को ये करना है, कि हम दो किलोमेटर तक जोगिंग भी करें, और रास्ते में पड़े प्लास्टिक के कच्रों को भी जमा करें, इस इसे हम न केवल अपनी सहत का ख्याल रखेंगे, बलकि धरती मा की सहत की भी रक्षा कर सकेगे, इस अभियान से लोगों में फिटनेस के साथ साथ स्वस्चता को लेकर भी जागरुकता बढ़ रही है, मुझे विश्वास है कि 130 करोर देश्वासी इस दिशा में एक कदम जुक्त होने की दिशा में अपना भारत 130 करोर कदम आगे बढ़ जाएगा, रिपो दमन जी फिर एक बार आपको बहुत बहुत धन्यवाद और आपको आपकी टीम को और ये नई कलपकता के लिए मेरी तर्प से बहुत बहुत बढ़ाई, तैंक्यू, मेरे प्यारे दुनिया में चल रही हैं, लेकिन हम गांधी 150 को कर्तव्य पत पर ले जाना चाहते हैं, अपने जीवन को देश हित में बदलने के लिए आगे बढ़ना चाहते हैं, एक बात एडवांस में जरा याद कराने का मन करता है, वैसे मैं अगले मन की बात में उसको विस्तार से जर रहा हूं ताकि आपको तैयारी करने का आउसर मिले, आपको याद है कि 31 अक्तोबर सरदार वल्लभाई पतेल की जन्मजैनती है, एक भारत स्रेष्ट भारत यह हम सब का सपना है, और उसी निमित्द हर वर्ष 31 अक्तोबर को हम पुरे देश में रन फर यूनिटी, देश की एकता के लिए दोड़, अबाल वुरुद सब लोग, स्कूल, कॉलेज, सब, हजारों के ताबाद में, हिंदुस्तान के लाखो गाउं में, उस दिन देश की एकता के लिए हमें दोड़ना है, तो आप अभी से तैयरी शुरू कीजिए, विस्तार से तो बात आगे जुरू क करूंगा, लेकिन अभी समय है, कुछ लोग प्रेक्टिस भी शुरू कर सकते हैं, कुछ योजना भी कर सकते हैं, मेरे प्यारे देश वासियों, आपको याद होगा, 15 अगस को मैंने लाल किले से कहा था, कि 2022 तक आप भारत के 15 स्थानों पर जाएं, कम से कम 15 स्थान, और वो हो सके तो एक रात, दो रात रुकने वाला कारकम बनाएं, आप हिंदुस्तान को देखे, समझे, अनुभव करें, हमारे पास कितनी विविदत आएं, और जब ये दिवाली के त्योहार में छुटियों के दिन आते हैं, लोग जुरूर जाते हैं, और इसलिए मैं फिर से करूँगा कि आप भारत की किसी भी ऐसी पंदरह जगों पर घुमने जरूर जाएं, मेरे प्यारे देशवासियों, अभी परसों ही 27 सितंबर को World Tourism Day मनाया लिया, और दुनिया की कुछ जिम्मेबार एजन्सियां, टुरिजम का रैंकिंग भी करती हैं, और आपको जान करके खुछी होगी कि इंडिया ने Travel and Tourism Competitive Index में बहुत सुधार किया है, और ये सब आप सब के सयोग के कारण हुआ है, विशेशकर, टुरिजम का महत्मय समझने के कारण हुआ है, स्वच्चता के अभियान का भी उसमें बहुत पड़ा योगदान है, और ये सुधार कितना है मै बताओं आपको, आपको जरूर आनद होगा, आज हमारा रेंग 34 है, पांच साल पहले हमारा रेंग 65 नंबर पे था, याने एक प्रकार से हम बहुत बड़ा जंप लगा चुके हैं, अगर हमने और कोशिश की तो आज हादी के 75 साल आते हाते हम टुरिजम में दुनिया के प् स्थानों में अपनी जगा बना लेंगे, मेरे प्यारे देश्वासियों, आप सबको फिर एक बार विविद्धता से भरे हुए भारत के विविद्ध्य हारों की भी बहुत बहुत शुबकामना हैं, हाँ ये भी जुरूर देखना कि दिवाली के दिनों में फटाके वगरों से कहीं आग जनी, कहीं किसी व्यक्ति का नुक्षान न हो जाए, इसके लिए जो भी एतराज बरतना चाहिए, आप लोग जरूर एतराज बरती हैं, खुशी भी होनी चाहिए, आनन भी होना चाहिए, उत्साह भी होना चाहिए, और हमारे त्योहार सामुगता की महग भी ला सामुहिक ताके समस्कार भी लाते हैं, सामुहिक जीवन ही एक नया सामर्थ देता है, उस नए सामर्थ की साधना का मुकाम होता है, तो हार आईए, मिल जुल करके उमंग से उत्सा से नए सपने नए संकल्प के साथ हम तो हारों को भी मनाएं, फिर एक बार बहुत बहुत शु झाल झाल